हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे MATHEMATICS की दूसरी class means sixth mock test paper of mathematics class, ठीक है। देन इसमें आपके सारे क्वेश्चन जो होंगे वो आपके नंबर सिस्टम से होंगे। चलिए इसमें क्वेश्चन कितने होंगे? इसमें क्वेश्चन जो है वो आपके चार से पाँच क्वेश्चन होंगे। फुल एक्सप्लेनेशन की वीडियो होगी, फुल आपको बताया जाएगा कि क्वेश्चन का जवाब कैसे आता है। चलिए मूव करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको HP police की तैयारी करवाई जाती है, इसलिए आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। चलिए मूव करते हैं पहले इसके बेसिक की ओर। बेसिक क्या होता है दोस्तों नंबर सिस्टम का? आपको ऑलरेडी पता होगा कि होल नंबर किसे कहते हैं, मीन्स आपके पूर्ण संख्याएं किसे कहते हैं। सबसे पहले आपको पूर्ण संख्या के बारे में पता होना चाहिए। पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या मीन्स होल नंबर। यो नंबर आपके जीरो से लेकर अबव सो ऑन तक चलते हैं, मीन्स जीरो से स्टार्ट होने वाले नंबर पूर्ण संख्या या होल नंबर कहलाते हैं। देन बात करते हैं सेकंड टर्म आती है आपकी नेचुरल नंबर। दोस्तों नेचुरल नंबर कौन से होते हैं? मीन्स प्राकृतिक संख्याएं। प्राकृतिक संख्याएं जो आपकी एक से स्टार्ट होती हैं वो आपकी प्राकृतिक संख्या होती हैं, एक से लेकर सौ ऑन तक, ठीक है। प्राकृतिक संख्याएं या आपकी नेचुरल नंबर। अब बात आती है थर्ड टर्म की। थर्ड टर्म है आपकी रियल नंबर। रियल नंबर क्या होते हैं? रियल नंबर, रियल नंबर जो है वो आते हैं आपके, इसमें नेचुरल नंबर भी आते हैं, होल नंबर भी आते हैं, रैशनल नंबर भी आते हैं और इरेशनल नंबर भी आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं आपके इंटीजर की। इंटीजर क्या होते हैं? जिसे बोलते हैं इंग्लिश में इंटीजर और हिंदी में बोलते हैं पूर्णांक। इंटीजर ऐसे लिखा जाता है, इंटीजर या पूर्णांक, ठीक है। इंटीजर या पूर्णांक। इंटीजर क्या कहलाते हैं? छोट इंट्रोडक्शन है ये दोस्तों। इंटीजर होते हैं माइनस टू, माइनस थ्री, या इसे पीछे से लेकर स्टार्ट कर दो आप फोर, फाइव, कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, जीरो, वन, टू, थ्री, ऐसे नंबर जो है वो इंटीजर कहलाते हैं, ठीक है। अब बात आती है, इसमें दो पार्ट होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर या नेगेटिव इंटीजर, गण पूर्णांक या ऋण पूर्णांक। जो आपके पॉजिटिव इंटीजर हैं वो हैं आपके एक, दो, तीन, चार, पाँच। नेगेटिव इंटीजर जिसमें नेगेटिव का निशान लगा होगा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ठीक है। देन बात आती है इवन नंबर की। इवन नंबर क्या होते हैं सभी को पता होगा ऑलरेडी, शॉर्ट इंट्रोडक्शन है तो आपको बताना जरूरी है, ठीक है। इवन नंबर क्या बोला मैंने? इवन नंबर इसे इंग्लिश में बोलते हैं सम संख्या। सम संख्या क्या होती है? Zero, two, four six eight. Means जो नंबर आपके दो से भाग हो जाते हैं, divisible by two are is called even number, ठीक है। नेक्स्ट आपकी टर्म आती है ओड नंबर। क्या बोला मैंने? ओड नंबर, और हिंदी में बोलते हैं इसे विषम संख्या। क्या बोलते हैं? विषम संख्या। जो आपके दो से डिविजिबल नहीं होते हैं, दो से भाग नहीं होते हैं, मीन्स एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, ऐसे नंबर जो हैं वो दो से भाग नहीं होते हैं और इन्हें बोला जाता है विषम संख्याएं या ओड नंबर, ठीक है। देन बात आती है नेक्स्ट प्राइम नंबर की। प्राइम नंबर कौन से होते हैं दोस्तों? प्राइम नंबर ऐसा नंबर होता है जो खुद से और एक से ही डिविजिबल होता है, बाकी किसी से भी जो है वो डिविजिबल नहीं होता है। जहां आप दूसरी टर्म में बोल सकते हो ऐसा नंबर जो जिसके फैक्टर जो है वो एक होता है या खुद होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल दो किसी और से डिविजिबल नहीं होता खुद के सिवाय या एक के सिवाय, ठीक है। फिर आपका तीन ऐसा डिजिट है जो किसी के टेबल में नहीं आता खुद के सिवाय और एक के सिवाय, ठीक है। फिर इसके बाद पाँच आया, हम छः नहीं लिख सकते। छः क्यों नहीं लिख सकते? बिकॉज आपका दो के टेबल में भी आता है, तीन के टेबल में आता है। इस प्राइम नंबर का फंडा क्या है? अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं जो सिर्फ और सिर्फ खुद से डिविजिबल होती हैं और एक से डिविजिबल होती हैं। मीन्स इसका फैक्टर जो है वो दो ही होते हैं, एक ये खुद होता है छः ही होगा और एक ये इसका एक होगा। ऐसी संख्याएं जो है वो आपकी अभाज्य संख्याएं जहाँ प्राइम नंबर कहलाती हैं। छः नहीं होगा बिकॉज ये इनके अलावा भी दो और तीन के फैक्टर होते हैं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है दो होगी, तीन होगी, पाँच होगी, सात होगी, नौ नहीं लिख सकते बिकॉज ये खुद के अलावा भी तीन से इसका फैक्टर है, तीन से डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट कौन सी आएगी जल्दी से मेरे साथ बताइए आप, कौन सी आएगी? ग्यारह, फिर आएगी आपकी तेरह, पंद्रह नहीं लिख सकते बिकॉज पंद्रह जो है वो तीन के टेबल में भी आता है और पाँच के टेबल में भी आता है, ठीक है। मैंने क्या बोला, प्राइम नंबर वही होता है जो खुद से और एक से डिवाइड होता है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट आपका टॉपिक है, आपका टॉपिक नेक्स्ट है आपका। अब आपको बताना है कि सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा होता है। दोस्तों सबसे छोटा प्राइम नंबर जो है वो होता है आपका दो, ठीक है। क्या है? दो, सबसे छोटा प्राइम नंबर दो। और ओनली इवन प्राइम नंबर कौन सा होता है? इकलौता प्राइम नंबर, वो भी दो, ठीक है। अब बात आती है फर्स्ट ओड प्राइम नंबर कौन सा होता है? तीन। ये आपको इतने से फैक्ट जो है वो अच्छे से याद रखने हैं। अब बात आती है एक क्या होता है।
एक जो है वो प्राइम नंबर है या कंपोजिट नंबर है। कंपोजिट नंबर मीन्स भाज्य। भाज्य संख्याएं वही है जो जिसकी दो से अधिक फैक्टर होते हैं। फॉर एग्जांपल आपका नाइन हो गया, छः हो गया, ठीक है, जिनके अपने अलावा भी और फैक्टर होते हैं। मीन्स नौ का खुद से भी डिवाइड होता है, एक से भी होता है और तीन से भी होता है। छः की बात करें तो खुद से भी होता है, एक से भी होता है और दो से भी होता है और तीन से भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है, अब एक क्या होता है दोस्तों, आपको याद रखना है ये यूनिक नंबर होता है, ना ही ये प्राइम नंबर होता है, ना ही कंपोजिट नंबर होता है। ये आपको एक के बारे में याद रखना है, कभी भी आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है ऐसे क्वेश्चन भी, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है, पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का, आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आप रीड कीजिए। उम्मीद करता हूं सभी कैंडिडेट्स को ये क्वेश्चन आता होगा, बिकॉज अभी से तैयारी करना आप स्टार्ट नहीं की है, कम से कम भी आपको लगभग छः से नौ महीने हो गए हैं तैयारी करते करते, तो आपको ये क्वेश्चन जरूर आता होगा। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो नॉर्मली पूछ लिए जाते हैं नंबर सिस्टम से। वही क्वेश्चन होंगे जो आपके किसी न किसी एग्जाम में या कभी ना कभी HP Police में पूछ लिए गए हों। तो सोल्व करिए, क्या है क्वेश्चन। एक सौ तरतालीस को किसी संख्या से भाग देने पर भागफल ग्यारह तथा शेषफल जो है वो बीस प्राप्त होता है। भाजक क्या होगा? इसका प्रॉपर फार्मूला है when, when ten ten hundred forty three is divided by the a number quotient is eleven, remainder is twenty. तो इसका आंसर क्या होगा? एक हज़ार तरतालीस है मेन संख्या, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब जानने के लिए मैं थोड़ी सी स्लाइड छोटी कर देता हूं, बिकॉज आपका जो है वो छोटी करने का मतलब क्यों है, बिकॉज स्पेस थोड़ा सा कम है। जल्दी से इस क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश करें। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो जल्दी से हम सोल्व करते हैं। क्या है इसमें क्वेश्चन का जवाब सबसे पहले हमें दिया हुआ है भाजक। भाजक मीन्स, भाज्य मीन्स एक सौ तरतालीस, एक सौ तरतालीस। नेक्स्ट टर्म की क्या दी गई है आपका भागफल, भागफल जो कि कितना है ग्यारह। शेषफल कितना दिया हुआ है, शेषफल, शेषफल कितना है ट्वेंटी, ठीक है। अब बात आती है इंग्लिश वालों के लिए। इंग्लिश वालों आप रखिए याद, ये है आपका डिविडेंट, क्या बोला मैंने, डिविडेंट, शेषफल आपको सभी को पता है, रिमाइंडर होता है। शेषफल है आपका ट्वेंटी, मीन्स आपका शेषफल, रिमाइंडर, फिर भागफल, क्वोशेंट, ठीक है। इंग्लिश वालों को भी हो गया क्लियर। नेक्स्ट, इसका फार्मूला सभी को पता होगा, क्या फार्मूला लगता है, उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने जो है वो फार्मूला लगा लिया होगा। दोस्तों एक बात और, इससे पहले मैं थोड़ी सी बात क्लियर कर देता हूँ, क्या है इसका फंडा। फार्मूला लगेगा आपका, यदि आपको यहाँ पर ये भी पता नहीं होगा कि जैसे ये डिवाइड करते हैं हम 55, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के थ्रू समझिए, 55 है, इसे हम 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, फॉर एग्जांपल नाइन सिक्स का 54, आपका आया 1, ठीक है। अब बच्चों को ये भी क्लियर नहीं हो पाता कि डिविडेंड कौन सा है, डिविजिबर कौन सा है, क्वोशेंट कौन सा है या रिमाइंडर कौन सा है। जब हम करते थे हमें भी ऐसा ज्ञान नहीं हो पाता था। तो क्या है इसका फंडा दोस्तों, ये 55 जो है, 55 ये आपको याद रखना है, ये है आपका डिविडेंड, क्या है डिविडेंड, ठीक है। नेक्स्ट आपका याद रखना है आपको 9 क्या है, 9 है आपका डिविजिबर, डिविजिबर। नेक्स्ट आपको 9 के अलावा एक याद रखना है, वो है आपका रिमाइंडर। नेक्स्ट क्वोशेंट क्या है आपका, क्वोशेंट, क्वोशेंट है आपका 6, क्वोशेंट है। अब आपको ये इस एग्जाम्पल के थ्रू पता लग गया होगा कि आपको डिविडेंड्स कैसे फाइंड आउट करना है, डिविजर कैसे करना है, या रिमाइंडर कैसे करना है, या क्वोशेंट कैसे करना है। फॉर एग्जाम्पल क्वोशेंट मीन्स आपका 11 है पहले एग्जाम में। भागफल आपको यहाँ पर कौन सा है भागफल, भागफल है यहाँ पर एक, क्वोशेंट मीन्स भागफल। इसी प्रकार से आप देख सकते हो रिमाइंडर मीन्स आपका यहाँ पर शेषफल, ठीक है। यहाँ पर आपका भाज्य क्या है, ये है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको इंग्लिश और हिंदी में दोनों की टर्म क्लियर करवा रहा हूँ, तो आपको ध्यान से रखना है क्या है चीज़ें। अब छोट क्वेश्चन हो इसे सॉल्व करते हैं। क्या है, सबसे पहले यदि रिमाइंडर की बात करें, रिमाइंडर है इसमें आर लिखता हूँ, रिमाइंडर 20, क्वोशेंट है 11, फिर आपका डिविडेंड है आपका 143, ठीक है। अब इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा, उम्मीद करता हूँ आपको आता होगा। क्वेश्चन का फार्मूला है आपका dividend, dividend is equal to Divisor, divisor, next multiply quotient, ठीक है, क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर। यही फार्मूला जो है वो इसमें लगेगा। इसमें फाइंड आउट क्या करना है आपको, डिविजर फाइंड आउट करना है। तो डिविजर का फाइंड आउट करने के लिए रिमाइंडर जो है वो आप एक साइड ले जाइए, मीन्स डिविडेंट, छोट में लिखता हूँ डिविडेंट माइनस रिमाइंडर इस साइड गया, यहाँ पर पॉजिटिव है तो इस साइड जाकर रिमाइंडर नेगेटिव में आ जाएगा, रिमाइंडर अपॉन ये है क्वोशेंट, क्वोशेंट इसे नीचे आएगा, means dividend minus remainder upon quotient. इतनी सी बात हुई क्लियर। अब क्या है इसका फंडा, नेक्स्ट आपको पता है आपको डिविडेंड कितना दिया हुआ है 143, रिमाइंडर कितना है 20, नेक्स्ट आपका क्वोशेंट कितना है 11। अब 143 में से 20 गए, कितने आए 123, 123 अपॉन 11। अब इसे सोल्व करोगे कितना आएगा, उम्मीद करता हूं सभी कैंडिडेट को आता होगा, ठीक है, ग्यारह, ग्यारह नाइन निन्यानवे, ठीक है। अब इसमें कितना छः बचा है आपका तीन, ग्यारह तीन तैतीस, ninety three is the correct answer. आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाता है। उम्मीद करता हूं आपको क्वेश्चन जरूर आया होगा समझ। अब इंग्लिश वाला फार्मूला हो तो हो गया आपको क्लियर। इसे बोलते हैं आपका भाजक, इसे बोलते हैं हिंदी वालों के लिए, इसे बोलते हैं भाज्य, इसे बोलते हैं शेषफल, इसे बोलते हैं आपका भागफल, ठीक है। इसी प्रकार से आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझाया जा रहा है। हमारे पास दोनों प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, दोनों का ध्यान रखा जा रहा है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। जल्दी से पढ़िए, उम्मीद करता हूं अभी तक आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। यदि अभी तक नहीं पढ़ा है तो वीडियो को रिज्यूम ना करें, पॉज ही रखें, ठीक है, पॉज ही रखें और क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करें। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने क्वेश्चन सोल्व कर लिया होगा और पढ़, पढ़ भी लिया होगा। चलिए मूव करते हैं इसके सोल्यूशन की ओर। इसका थोड़ा सा क्वेश्चन को छोटा कर देता है बिकॉज आपकी स्पेस की थोड़ी सी कमी है। क्या है क्वेश्चन, जो आपका स्टार जो है वो है मल्टीप्लाई। क्या है मल्टीप्लाई, यहाँ पर लिख देता हूँ eighty seven sixty five into nine seven four, nine hundred seven seventy four minus eight thousand seven hundred sixty five mine into, ठीक है, एट सेवन फोर। ये है क्वेश्चन आपको दिया हुआ। अब इसे कैसे निकालते हैं, अब दोनों में आपको देखो कि कॉमन कौन सा है। HP police में ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये देखो इन दोनों टर्म में कॉमन कौन सा है, 85, Eight seven six five common है, एट सेवन फाइव दोनों में कॉमन निकाल कर हमने अलग से लिख लिया। ब्रैकेट में क्या क्या बचा, nine seven four minus eight seven four, ठीक है, इतनी सी टर्म बची। आपको बिल्कुल झमेले में नहीं पड़ना है, ऐसे नहीं है कि आप सीधा ही एग्जामिनर आपको सोल्व, ये एक ट्रिक होती है, ये आप ही यहाँ पर अप्लाई की जा रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। यहाँ पर कई बच्चे क्या करते हैं, आठ हज़ार सात सौ पैंसठ को सीधा सीधा मल्टीप्लाई करने लग जाएंगे नौ सौ चौहत्तर से। आपको इस प्रकार से इतने टिपिकल मेथड में नहीं जाना है, जैसे आपको समझा रहा हूँ तो आपको वैसे ही देखना है। जब भी आपको कॉमन टर्म दी जाती हैं तो यहाँ पर हमेशा एक ट्रिक लगता है। यो एक हमने अलग कर दी, फिर इसमें बचा कौन कौन सा, नौ सौ चौहत्तर माइनस आठ सौ चौहत्तर। अब यहाँ पर लिख दी टर्म, ये माइनस करके कितना आया सौ, सीधा ही ये मल्टीप्लाई करो तो आंसर आपका सीधा ही आपके पास आ जाएगा, सीधा ही आ गया आपका आंसर। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, option number B is the correct one. ठीक है, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ऐसे आपको टिपिकल मेथड में बिल्कुल नहीं जाना है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें आपको टिपिकल मेथड में है जाना ही होगा। ठीक है, इसमें क्या है फंडा, क्वेश्चन को आप कैसे जल्दी जल्दी सॉल्व कर सकते हो, उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको आ चुका होगा क्वेश्चन। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने सॉल्व भी कर लिया होगा। तो क्या है इस फंडा दोस्तों, इस क्वेश्चन में आप सिक्स थर्ड क्वेश्चन में कैसे क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो। देखिए दोस्तों, एंड में है सिक्स, ठीक है, एंड में है सिक्स दोनों में, मीन्स ए और बी ऑप्शन ही आपके आंसर में होंगे। बिकॉज एक और फंडा है, इसे आप निगलेक्ट कैसे कर सकते हो, जैसे फोर और फोर है लास्ट में, जैसे आप मल्टीप्लाई करने लग पड़ोगे 994 को 994 से मल्टीप्लाई करोगे तो एंड में छः आएगा, मीन्स आपका एंड कोई भी डिजिट आएगा, कोई भी डिजिट आएगा आपका यहाँ तक, तो यहाँ पर एंड में आएगा छः। ठीक है, छः सिर्फ और सिर्फ ए और बी ऑप्शन में है, आपका सी और डी ऐसे ही निगलेक्ट आपने कर दिया। अब आपको और आपके करेक्ट होने के चांस जो है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रहे, पहले आपके थोड़े से कम थे, twenty, twenty five, twenty five percent chance थे, अब आपके फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करेक्ट होने के चांस है। इसके अलावा एक ट्रिक तो आपने ये लगा ली इस क्वेश्चन में, ठीक है, लास्ट में आएगा छः छः, ए या बी आपका जो है वो करेक्ट होगा। इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करते हैं बेसिक से आपको बताता हूँ, यहाँ तक कि आपकी ट्रिक कंप्लीट हो जाती है। जैसे आपके 994 हैं तो यहाँ पर आपका स्क्वायर है, मीन्स दो है आपके 994, ठीक है, इतनी सी बात हुई क्लियर।
अब हम इसे 994 को बेसिक से आपको बता रहा हूँ, 2000 माइनस छः लिख सकते हैं। 2000 माइनस छः करेंगे तो भी 994 ही आएगा। अब इससे बात क्लियर क्या हो गई आपकी? सेकंड बात है ए माइनस बी का स्क्वायर आपको सीधा सीधा नज़र आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है या नहीं, ठीक है। अब ए माइनस बी का स्क्वायर उम्मीद करता हूँ सभी कैंडिडेट को आता होगा। जिन कैंडिडेट को नहीं आता है तो इस क्वेश्चन के जवाब को देने के बाद मैं आपको फार्मूले भी करवाता हूँ क्या है, कितने फार्मूले आपको इम्पोर्टेंट है नंबर सिस्टम के लिए। ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर फिर माइनस टू ए बी, ये फार्मूला कहाँ से आया? ये इसका फार्मूला होता है। नेक्स्ट स्लाइड में आपको करवाता हूँ फार्मूले भी, ठीक है, जिन कैंडिडेट को नहीं आते हैं। तो यहाँ पर ए है 2000 और बी है आपका 6, तो पुट कीजिए ए और बी की वैल्यू। ए मैंने कितना बोला आपको 2000, बी बोला आपको 6, दोनों की वैल्यू पुट कीजिए। 2000 की वैल्यू 2000 स्क्वायर प्लस 6 का square minus two into two thousand into six, इतनी सी वैल्यू हुई क्लियर। आपको यदि यहाँ पर तीन जीरो हैं, इनका स्क्वायर करोगे तो टू का स्क्वायर आएगा आपका फोर, तीन जीरो मीन्स छः जीरो आएगी, तीन जीरो आ गई, यहाँ पर छः जीरो आ गई, ठीक है, प्लस छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, प्लस यदि आप टू और टू मल्टीप्लाई करोगे कितना आया चार, यहाँ पर छः आगे कितना आया ट्वेंटी फोर थाउजेंड माइनस आया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर वैल्यू पुट कीजिए कितनी आई, इतना सा सॉल्व करोगे, इतना डीपली हम आपको बता रहे हैं तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ चुका होगा क्वेश्चन का फंडा क्या है। यदि आप इस क्वेश्चन को, इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा लगभग थ्री सिक्स जीरो सिक्स। यहाँ तक आप क्वेश्चन को फाइंड आउट नहीं कर पाओगे, मीन्स चार साठ सत्ती दोनों में है, फिर आगे नाइन, ये आपका इज द करेक्ट आंसर. कौन सा ऑप्शन में है ये क्वेश्चन का जवाब? आपका option number B is the right answer, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन का जवाब समझ में जरूर आ गया होगा। नेक्स्ट फार्मूले की ओर चलते हैं। नंबर सिस्टम में कौन-कौन से फार्मूले आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपको कौन-कौन से फार्मूले जो है वो लर्न रखने हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। अब फार्मूले की बात करते हैं। स्लाइड और छोटी कर देता हूँ। फार्मूला लिखने हैं तो आपको स्लाइड इतनी सी एडजस्ट करनी पड़ेगी। नेक्स्ट कौन सा फार्मूला लगाया इस वीडियो में?
A minus B का स्क्वायर। अब आपको ये जितने भी फार्मूले लर्न करा रहा हूँ तो इसमें कोई भी ट्रिक नहीं है, ये आपको ऐसे ही फार्मूले लर्न रखने की कोशिश करनी है और ऐसे ही आपको याद रखने हैं, आपको माइंड में फिट कर लेने हैं। जितने भी फार्मूले आपको करवाऊंगा आपके HP Police के लिए सभी इंपॉर्टेंट है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला होता है A square plus B square minus two A B. अब यदि इसमें प्लस का साइन आ जाए मीन्स ए प्लस बी का होल्स का होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B. ये आपको बात याद रखनी है। अब एक और फार्मूला बार बार यूज़ होता है, कौन सा, A square plus B square का square whole square plus A minus B का होल स्क्वायर। अब सीधा सीधा आपको याद रखना है टू ए प्लस बी का स्क्वायर। नेक्स्ट फार्मूला है आपका ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर। इसका क्या आपको वाले वैल्यू याद रखने हैं, ए बी। यहाँ से आपको ऐसे फार्मूले लगाकर सीधा ही ये वैल्यू याद होगी तो आप अच्छे से क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट फार्मूला है आपका A A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, ये भी फार्मूला बार बार यूज होता है। A square minus B square का फार्मूला है ए प्लस बी का whole minus A A minus B का ऐसे ब्रैकेट में। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन का जवाब जरूर मिल गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, इसे मिटाने जा रहा हूँ, जल्दी से नोट करने हैं तो नोट कर लीजिए। आपको ये फार्मूले अच्छे से लर्न रखने हैं because आपके लिए एग्ज़ाम में ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। ज़्यादा फार्मूले नहीं करवाऊंगा, ये पांच फार्मूले हो गए। नेक्स्ट फार्मूला है आपका कौन सा, एग्ज़ाम में कई बार आ जाता है ए इफ क्वेश्चन आएगा if A plus B plus C is equal to zero, तो आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है A square A cube plus B cube plus C cube. इसका भी फार्मूला है, सीधा ही आपको टिक लगा लेना है थ्री ए बी विकाओ ए बी सी, सीधा ही इसका फार्मूला ये होता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट स्क्वायर वाले तो फार्मूले कंप्लीट हो गए आपके। अब सेकंड फार्मूले आपको याद रखने हैं क्यूब वाले। क्यूब वाले फार्मूले कौन से हैं, ए प्लस बी का होल क्यूब का फार्मूला क्या होगा, उम्मीद करता हूं आपको आता होगा ऑलरेडी। जिन कैंडिडेट को नहीं आता है तो मैं आपको बता दूं, A cube plus B cube plus three A B ए प्लस बी का ब्रैकेट में, ठीक है। ये आपका ए प्लस बी क्यूब का होल क्यूब का फार्मूला हो गया। माइनस आ जाए तो बीच में तो ए माइनस बी का होल क्यूब का formula A cube minus B cube minus three A B A minus B, ठीक है। इतनी सी बात हुई क्लियर। नेक्स्ट फार्मूला है आपका ए क्यूब प्लस बी क्यूब का फार्मूला क्या होगा, सीधा ही आपको पूछ लिया जाए तो, तो आपको याद रखना है A plus B then A plus B का स्क्वायर माइनस ए बी। इतनी सी फार्मूले आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट एक और फार्मूला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला फार्मूला है, उसमें आपको वो भी याद रखना है। क्या है, A plus B plus C का होल का स्क्वायर, ठीक है। अब इसका फार्मूला क्या होगा, आपको याद रखना है A square plus B square plus C square, फिर आगे plus two A B plus B C plus C A. ये आपको इतने से फार्मूले याद रखने हैं। पहले आपको पाँच करवा चुका हूँ, ये भी पाँच हो गए, दस फार्मूले आपको ये याद रखने हैं। सभी कैंडिडेट को आने चाहिए, बिकॉज आपको यही फार्मूले छवीं से लेकर दसवीं तक करवाए जाते हैं, फिर भी हम भूल जाते हैं। बट आज की वीडियो देखकर आपको ये फार्मूले लर्न करने हैं और आज को आपने याद रखना है पूरे के पूरे फार्मूले जो भी आपको करवा रहा हूँ आपकी HP police की तैयारी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यही फार्मूले के बेस पर क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट पुट कर लिए जाते हैं, तो आपको ये फार्मूले बिल्कुल भूलना नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fourth. Question number fourth क्या है, यही फार्मूले वाले क्वेश्चन ही हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, आपको जैसे फार्मूले से ही ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं और फार्मूले से ही आपको क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए। क्या है इन फार्मूलों में, जल्दी से सॉल्व करिए। यदि आपको फार्मूले आते होंगे तो आप क्वेश्चन का जवाब अच्छे से दे पाओगे इस क्वेश्चन का, ठीक है। यदि आपको नहीं आते हैं तो आप रुक जाओगे इन फार्मूले को सॉल्व करते करते। क्या है इसका फंडा और क्या है नहीं है। यदि आपको नॉर्मल कैंडिडेट की बिहाफ पर सोचूं तो आप ऐसे इस क्वेश्चन को ऐसे करोगे यदि आपको फार्मूले नहीं आते हैं। Eight eight three eight eight three से पहले मल्टीप्लाई करोगे, जितना भी आपका आएगा, जितना भी आपका आएगा, ठीक है, वो आप इस टर्म से माइनस, फिर आप one one seven into one one seven इसका मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, जो भी आपका आएगा जो भी आपका आएगा वो आप इस टर्म को इसमें माइनस करोगे और इतना टाइम जो है वो HP Police में बिल्कुल नहीं होता है आपका। ऐसा नहीं है कि आप ये पूरा सॉल्व करते रहें और ये भी पूरा सॉल्व करते रहें तो आपका जो है वो इतना टाइम वेस्ट होगा एग्ज़ाम में। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। क्वेश्चन आप फार्मूले और ट्रिक से ही सॉल्व करोगे तो आपके लिए बेटर होगा। ट्रिक और फार्मूले क्या हैं, यदि आपको फार्मूले आते हैं तो ही आपकी ट्रिक भी कामयाब लग सकती है। क्या है इसमें कॉमन क्या लग रहा है आपको? एट एट थ्री दो बार आ रहा है, मीन्स आप इसे मान लीजिए ए, इसे मान लीजिए बी, ठीक है। मैंने क्या बोला, A is equal to eight eight three और B is equal to one one seven, ठीक है। अब कौन सा फार्मूला आपको प्रीवियस स्लाइड में करवा रहा है, करवाया जा रहा है, जो आपको जो है वो इस फार्मूला का प्रयोग करके इस स्लाइड का क्वेश्चन सॉल्व करना है। ए का स्क्वायर बोल सकते हैं, ए और ए और ए और बी, ठीक है, ऐसे होता है। देख, देखिए ए और ए और ए और बी, ए और ए और बी और बी, हम स्क्वायर बोलें तो, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। A square minus B square, सीधा सीधा अब यहाँ पर फार्मूला पुट कीजिए। क्या है A square minus B square का फार्मूला, ए प्लस बी आपको बताया है ऑलरेडी, ए माइनस बी यहाँ पर आपको फार्मूला पुट करना है। उम्मीद करता हूँ आपको आता होगा ऑलरेडी, तो जल्दी से इसे सॉल्व करिए। क्या है question, eight eight three plus one one seven, फिर eight eight three minus one one seven. यहाँ तक आपको क्लियर हुई बात, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, इन्हें ही आपको सोल्व करना है और देन अपना उत्तर निकालने की कोशिश करनी है। जब आप इसे सोल्व करोगे तो कितना आएगा, सेवन प्लस थ्री जीरो, फिर आपका नेक्स्ट जीरो जीरो वन, हज़ार आया इसका, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई इसका कितना आया, यदि हम तेरह में से तेरह में से जो है वो सात घटाएंगे कितना आएगा, छः छः सात। अब इसे मल्टीप्लाई करना आसान है या इसे मल्टीप्लाई करना आसान है, आप सभी को पता होगा, ठीक है। सेवन सेवन सिक्स कितनी जीरो है, तीन, एक दो तीन, ठीक है। अब कौन सा ऑप्शन आपको क्लियर अच्छा लग रहा है या सही लग रहा है, option number C is the right answer. उम्मीद करता हूँ सभी कैंडिडेट को समझ में आ चुका होगा। यदि अभी तक आपको समझ में नहीं आया है तो आप वीडियो को एक बार दोबारा देखिएगा, सभी को समझ में आएगा ही आएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन की चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन काफ़ी आसान है, उम्मीद करता हूँ सभी कैंडिडेट को आता होगा और सभी कैंडिडेट इसे सोल्व करने की कोशिश करोगे। क्या है इस क्वेश्चन का फंडा दोस्तों, यूनिट डिजिट यूनिट डिजिट या इकाई अंक का क्वेश्चन आपका HP Police में देखा गया है ऑलरेडी। मैंने सोचा कि आपको ये कंसेप्ट भी पता होना चाहिए। दोस्तों यूनिट डिजिट क्या होता है? दोस्तों लास्ट के, जैसे फॉर एग्जांपल आपको 406 का यूनिट डिजिट पूछा जाए तो आपका 6 होगा। देन अलग अलग 198 का पूछा जाए तो 8 होगा। यूनिट डिजिट मतलब कि लास्ट का डिजिट, ठीक है, यह आपको यूनिट डिजिट है। नेक्स्ट, अब इसमें काफ़ी ज़्यादा डिजिट हैं, काफ़ी ज़्यादा डिजिट हैं, तो इसमें यूनिट डिजिट फॉलो या आपका फाइंड आउट करना जो है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो आपको इसमें सिंपल सी ट्रिक है, तो आपको क्या याद रखना है, मैंने आपको बोला लास्ट का डिजिट जो है वो आपका यूनिट डिजिट है। फॉर एग्जांपल 191, 191 में यूनिट डिजिट बोलूँ तो आपको फाइंड आउट करने के लिए तो आपको याद रखना है इकाई अंक आपका लास्ट का होता है, बिकॉज आपने पढ़ा है ऑलरेडी, इकाई दिहाई सैकड़ा हज़ार वही है आपका ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, वही वाले फंडे हैं। 191 में आपका यूनिट डिजिट कौन सा है, एक यूनिट डिजिट है, ठीक है। अब इसमें चार हैं, तो इसमें फाइंड आउट करने के लिए आपको थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, तो आपको सिंपल सा फंडा या ट्रिक याद रखना है। इसके लास्ट लास्ट डिजिट जो है वो फाइंड आउट कर लेने हैं आपको। क्या है इसका, 476 में लास्ट डिजिट 6, फिर आपका इसमें कितना है 8, तो इसमें कितना है नेक्स्ट में 9, तो इसमें कितना है लास्ट में 2, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो 48, इन दोनों को कर दो कितना आया 18, ठीक है। अब नेक्स्ट फंडा क्या है इसमें, अब देखो लास्ट के लास्ट के डिजिट के चुन लो आप 8 और 8, ठीक है। 8 8 8 8 का कितना होता है 64, 64 मीन्स लास्ट डिजिट कौन सा है इसका, वही आपका पूरे का आंसर होगा, means 4 is the right answer, option number B is the correct one, ठीक है। आपको इससे ऐसे याद रखना है, पूरा सोल्व करने नहीं लग जाना है। कई बच्चे होते हैं एग्जाम में बिल्कुल टाइम कम होता है, आपको ट्रिक से ही पूरा क्वेश्चन सोल्व करना है। ऐसा नहीं करना है कि 476 से 198 मल्टीप्लाई करने लग पड़ो, तो आपको एग्जामिनर इतना टाइम नहीं देता है कि आप पूरे क्वेश्चन को इतना डीपली तरह से सोल्व कर सको। उम्मीद करता हूँ आपको फंडा समझ में आ चुका होगा। आपके होमवर्क के लिए कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6 आपका होमवर्क के लिए काफ़ी आसान क्वेश्चन है। हमने सबसे पहले इसी क्वेश्चन को डिस्कस किया था और फार्मूले आपको देखना है कौन सा लग रहा है, और नंबर सिस्टम अभी आप पढ़ रहे हो तो वेल एंड गुड, यदि आप नहीं पढ़ रहे हो तो भी आपको तैयारी आपकी है तो आप ही ने करनी है। जल्दी से 31 दिसंबर तक आपने जो है वो तैयारी कंप्लीट करनी है अपनी, ठीक है। 31 दिसंबर तक आपने पूरा तैयारी कंप्लीट कर देनी है और इस सीरीज़ में आपको जस्ट इंट्रोडक्शन टॉपिक का और पूरा टॉपिक डीपली हम नहीं पढ़ा सकते, because आपको थोड़ी सी जितना आपको ज़रूरत है उतना हम आपको इस वीडियो में, ऐसे वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा मैं, ठीक है। इकतीस दिसंबर तक आपने पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है अपना, ठीक है। हम देखते हैं हमसे कब तक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और आपको क्या करना है, इस वीडियो का क्वेश्चन का जवाब होमवर्क में आपको दिया गया ये क्वेश्चन है, हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में पढ़िए, ठीक है। नेक्स्ट आप जवाब दीजिए, क्या है आपका सही जवाब। हमें इंतज़ार रहेगा आपका जवाब का। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। यदि आपको इस वीडियो में कुछ भी नया सीखने को मिला है तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, because आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करें। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको कुछ भी Suggestions देनी है, यदि आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमें हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। यदि सजेशन देनी है, पर्सनली कोई भी बात कहनी है तो हमें हमारे इंस्टाग्राम पर बोल सकते हो। यदि आप यूट्यूब पर कोई भी ऐसा कमेंट या कोई भी ऐसी बात जो है वो अपनी डाउट या क्वेरी नहीं रख सकते, वो हमें इंस्टाग्राम पर बताइए। इन सभी प्लेटफॉर्म का लिंक जो है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पर जाएं और हमें फॉलो कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।